अब तक जितनी भी वीडियो हमने बनाई है उसमें हमने डिसकस किया है कि कौन से मेरी प्रोटक्टिव पार्ट्स होते हैं और उन पार्ट्स में हमने स्ट्प्ट्ट्ट्र के बाद किसके बनता है यह आप प्रोट आप करहें है तो सबसे पहले याद और आपको याद हो प्रीवेस वीडियो में है म Rica स़ेड़र में हमारे होता है द्यान से मैं स्ट्रेबार बोसाइं despite ठ्र están फ्लान है प्लान के वιαक थे अन्थर योड़ा ये चार क्या होते है Filip inski defeat है माइक्रोसपोर व्यक्रों चार और अगर माइक्रोस्पोर एंजियम के सेंटर में, उन माइक्रोस्पोर एंजियम के सेंटर में स्पोरोजिनस टिशू होता है, उस स्पोरोजिनस टिशू के सेल्ज को माइक्रोस्पोरोस्वाइट जा माइक्रोस्पोर मदर सेल जा फिर पोलन मदर सेल बोला जाता है, किसको बोला जाता है एंथर के अंदर माइक्रोस्पोर एंजियम माइक्रोस्पोर एंजियम के अंदर स्पोरोजिनस टिशू उस स्पोरोजिनस टिशू के सेल को माइक्रोस्पोरोसाइट बोला जाता है वह माइक्रोस्पोरोसाइट माइक्रोस्पोर बनाते हैं सब्सक्राइब करेंगे कि वास्पोर मेरग मेरे घं समु हम्यर चाぬने इन प्रीणल के विस्टवा और ये anche कारए किया मैं जार टॉड़ों सब्सक्राइब ऑब करने दीनिनि ये में ग्रीप वस पींड़ी एद रिक्ट आवर अन्सकर दोम करूदम कर्या चाडब development of male gametophyte का ठीक है यह हमारे पास दो प्रोसेस है अभी तक हम यहां तक पहुँच चुके हैं और अभी इस वीडियो आज की वीडियो में I will discuss structure of pollen और इससे नेक्ट वीडियो में I will discuss development of male gametophyte clear so आपको step by step में ने बताया कि किसे क्या बनता है so आप इसको note on कीजिए मैं रब करके आज का टॉपिक जो हमारा है structure of pollen वो start करता हूं so next topic जो हम अभी discuss करें जा रही है that is structure of pollen ग्रेंड structure of pollen हमारे परस्क्राइऑ में सब्सक्राइब शबएल्स जो pollenES होते है यार यार इससे मल handई चाहित रहा है मेंरे मेंником इस्धस प्रशमौनl साइज स्मॉल साइज वैस्ट भी स्मॉलिग बहुतर स्पीजबे बहूर्ब small in size और इनका जो size होता है that ranges from 25 to 50 micrometer जो size होता है ranges from 25 to 50 micrometer और जो इनका shape होता है they are variable shape they may be round in shape may be oval in shape और may be poly hydron in shape और इनका जो shape होता है that is variable shape shape इनका fix नहीं होता shape vary करता है species to species clear so जो हमारे भी pollen grains होते है they are coated by a sticky substance which is known as pollen kit pollen grains coated by a yellow sticky substance pollen grains are coated by a yellow sticky substance called pollen kit just sticky substance to pollen kit बोला जाता है clear so after that हम दिसके करते हैं जो pollen grain है हमारा जो pollen grain जिसके हम बात करें that is coated by two layers again that is surrounded by two walls the wall the wall of pollen grain the wall of pollen grain consists of two layers consists two layers इसकी वाल में दो layers होती है कौनसी दो layers होती है एक layer होती है exam और दूसरी layer होती है हमारी in time जो exam होती है exam is a outermost layer कौनसी होती है आउटर मोर्स लेयर जो in time होती है इस वन इस इनर लेयर यह अंत्रवली लेयर होती है so exam in time clear exam outermost होती है in time inner layer होती है अगर मैं exam की बात करो exam की बात करो exam outermost it is made up of इसकी बढ़ी होती है made up of sporopolline sporopolline यह वनी layer sporopolline की बढ़ी होती है चीक है और sporopolline जो होता है this is और यह वनी लेयर जोती है बहुँच ज्यादा resistant of the sporopolline is a substance which is resistant to I said alkali and other enzymes yeah so this layer this layer is resistant to acids alkalis and enzymes so किसी भी तरह का enzyme किसी भी तरह का acids किसी भी तरह की alkali इस लेयर को destroy नहीं कर सकती है इस लेयर को degrade नहीं कर सकती ठीक है और यह पोलन ग्रेंज को harsh condition tolerate करने के लिए इस लेयर की बज़े से जो पोलन ग्रेंज होते हैं they can tolerate harsh conditions clear okay after that इस की बज़े से the shelf life of pollen grains the shelf life of pollen grains जो पोलन ग्रेंज की shelf life होती है is due to this layer is due to this layer यहीं एक लिए जो पोलन ग्रेंज की shelf life के लिए responsible होती है कि पोलन ग्रेंज कितनी टाइम जब जिल्दा रहेगा इट डिपेंदट ओं इस लियर आपए स्पोरप कालेंज की बाथ करीए हम किसी बाथ कर Grade we are junk ूब्साइन एक जाइन इतने पोर जने इट इट एक जाइन हिट आदे इस पूर्स कोड्स जांपोर एक जाएन की बात करें इसके अंदर पोर्जोते इस इनको जांपोर बुला जाता है और जी जह वह यह जहें है यहां पर दीनिज एपसंट यांपोर जांपोर वाली जगेद पर हो फोरो पॉलेनिनियदस बॉलेनिज एपसंट आट जांपोर जांपोर वाली जगेर पे इस पोरोग कॉलिनीर एपसंट होता है तो अभी आप मैं साथ में डाइगरम प्रॉग करना स्टाफ करता हूं यहां पे मैंने दो जगे बना ली यहां इसको शेड़ कर रहा हूं है साथ शेड अभी फूशिक करतों में सारा इसेड़ कर दो कि आपको अच्छे ज़र लेगा सेव टाइम मैं इसको थोड़ा सा रफीचे कर रहा हूं चली यह मारा शेड़ हो गया वर्लोस्ट तो यहां पर दिखिए इस पर मैंने दो जामपोर्स नमाई तो यह हमारी एर को नहीं होगे इस इस एक जाइन एक जाइन के पार दिसके अंदर एक इनर ले अभी होती है विच इस लोन आज एंटाइम इस वन इस इंटाइम वहलाए फोले डोले जोगी एक जाइन हो गई एक इन आज होगी ठीका आपको डागरां प्लियर जितना नहीं अभी तक यहां पर लिखा उत्वार्णा अब इंटाइम क्या अब कि इन है यह पहलक लिए यह करती है इल्ट सगव इसको कवर करती है इल्ट सबसूंड तेखाए सब्सक्राइण इस अधर दो थे efficiency को ऑफ प्सक्राएव ते हैसाथтора बीसीया साइ्ट नाश जन्ती समय चिसको यहां हो तोसेल्स साइटोप्लास्म तोसल्श होते हैं एक सेल को बोला जाता है वेकर टेटिव सेल्स और तो सेल्स दो कि टिर्साह्त ज्मिक्ती चेहां 15 चेहां पर cigar मुच्ट जोना सब्सक्राइब मैं एड़ा सेटेक्राइब किने भी कुछ पार वैने की तेढुको स्माल में प्रेसेंट इन दा साइटोप्लाजम अफ़ दा वेजिए पीटीटीफ तो यह वहारा क्या है वर्ड़ा-वर्डा-व्ड ला में एक झोटा सेल होता है विच इस बस सेल में एक झोटा सेल उता है विच इस लॉट ज़ोन एश अजर रेक्टीट इसल और डिस इस जाद रिखली के है? ट्यवनरी इसली डेड़को नियोग्यास यह न भी च्यादा है और ены वां डीन गर्टिटिव झाल और इसमें ज़ो न्यूक्लियस होता है डाट इस सफाटिव सेल पूड विज पूर दो इस वह निज पी होता है यहां पर कि मैंने इसकी सेल मेंबर्न बना देता हूं चालों तरफ क्लियर है तो यह हमारे दो सेल डवलप ओके आपको इसके पाथ इसके पार इसके पार इसके बाते हैं चुट-शुट-शुट-शुट-शुट भी होते हैं ठीक है ठीक है कि पैक यूज अगर आप नहीं भी बिढ़ा सब्सक्राइब था दो ओलें रेलिस अगरेंग जो गतरुए और नहीं रिलाइग आप इस स्टेज कहां सी जाती है जो चीनडिटिटिटिप सेल है इस जडिटिटिटिटिट्स जो अब न बात करें इस वोड मैल प्लालेटी को यह नो रहे हैं तो कि यह मैं चरद लिकने जा रहा हौं था बाया भिलिटी वह पोलन भाया फ्लिटी इस अ टाइम पीरियर्ट के कांग होता है अब टूवेच इस पोलां girls are having ability to germinate to fertilize सो इन पोलन ग्रेट की कब तक जल्मिट करने की कब तक करने की पापफलेटी है तक सब्सक्तक्राइब करने की है निसनों ऐस पोलन बाइबिलिटी पॉलन यहां वह टाइम पीरियर जब तक कि पॉलन ग्रेइन अपने जब धिन करने की की और फिमीर्ण गमिट के साथ फ़र्टिलाजेशन करने की डी रखता है यह सुमा लिव शोण ईपैबिलिटी और पॉलन बाइबिलिटी वेरी करती है प्लांट व अगर पॉलन ग्रेंग को प्रिजर्व करके रखना चाहते हैं, we can preserve these पॉलन ग्रेंगs in the Poland bank, in a liquid nitrogen, clear? So, liquid nitrogen में minus 160 degree Celsius temperature पे, पॉलन ग्रेंग को प्रिजर्व करके भी रखा जाता है, done, और इसके लावा पॉलन ग्रेंग में जो नरिश्मेंट होते हैं, पॉलन ग्रेंग रिजर्वाइए याई नरिश्मेंट वेल्यू, that's why पॉलन ग्रेंग को अभी यूज़ी चाहता है, in the form of पॉलन ग्रेंग पॉलन टबलेंट जाता हैं, not only this, पॉलन ग्रेंग रैंग्रेंग्रेंग्रेंगिस बैठाएं इसकान जेक्श्चिन होगे, ही बाकिया नेक्स जोर डिवेल्पमेंट अफ में जो फाइट है अग्री विल्डिस्कस इन दा नेक्स्ट क्लास